स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल JHARKHAND FIGHTERS में। आज का सेशन शुरू करने से पहले मैं सभी व्यूअर से कहना चाहती हूँ, जो भी हमारे चैनल पे नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारा सेशन अच्छा लगा लगा हो तो उसे एक लाइक ज़रूर दें और दोस्तों को भी शेयर करें ताकि सभी लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। आज दोस्तों हम लोग प्रीवियस पेपर से संबंधित ही क्वेश्चन को करेंगे, तो आइए देखते हैं प्रश्नों को। मुगल काल के दौरान झारखंड राज्य को क्या कहा जाता था? तो मुगल काल के टाइम में झारखंड को दोस्तों खुखरा कहा जाता था। यहाँ थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, खुखरा लिखा हुआ है, तो आपका उत्तर होगा बी नंबर खुखरा। झारखंड राज्य में पुरुषों द्वारा त्योहारों और शादियों आदि समारोहों जैसे मौका पर तलवार और ढाल के साथ कौन सा नृत्य किया जाता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पाइका। झारखंड के सिल्वानुस डुंगडुंग को किस खेल के पूर्व खिलाड़ी के रूप में जाना जाता है? आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हॉकी। झारखंड का प्रसिद्ध पारसी अग्नि मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह मंदिर स्थित है ऑप्शन नंबर ए जमशेदपुर में। झारखंड सरकार ने 2017 में किस कंपनी के साथ क्लाउड आधारित नागरिक सेवाओं में सुधार करने और झारखंड को नई स्टार्टअप कंपनियों के लिए आकर्षक जंगल बनाने के लिए एक सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? आंसर होगा option number C Oracle. Jharkhand का पहला चुआर विद्रोह कब हुआ था? दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन में सही आंसर दिया नहीं गया है, इसका सही आंसर होगा सत्रह सौ छियासठ। झारखंड के सबसे पुराने संस्थानों में से एक, जिसे वर्तमान में राज्य ग्रामीण विकास संस्थान कहा जाता है, मूल रूप से कब स्थापित किया गया था? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ चौवन। छत्तीसगढ़ राज्य झारखंड में डैश में स्थित है, मतलब किस ओर स्थित है वो पूछा गया है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पश्चिम। यहाँ पे बता देना चाह रहे हैं दोस्तों कि मैप से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उत्तर में कौन है, दक्षिण में कौन है, पश्चिम पूरब, चारों दिशा का हमें ज्ञान रखना है, तो इसे मैप को आप लोग देख लीजिएगा।
झारखंड के किस कवि को हिंदी में सर्वश्रेष्ठ कविता के लिए 2011 में प्रतिष्ठित भारत भूषण अग्रवाल पुरस्कार जीता था? आंसर होगा option number C, Anuj Lugun. निम्नलिखित में कौन से रांची में पैदा हुए भारतीय तिब्बतोलॉजिस्ट है, जो एक लेखक और Sikkim research institute of Tibetology SIRT के संस्थापक निदेशक है? आंसर होगा option number B, Nirmal Chandra Sinha. निम्नलिखित में से कौन झारखंड में राज्यसभा के सदस्य हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के राज्य कोषाध्यक्ष और एक उद्योगपति भी हैं? आंसर होगा option number B, Mahesh Poddar. Jharkhand में भागीरथ दुबई गोसाई और पटेल सिंह के नेतृत्व में खेरवार विद्रोह कब हुआ था? दोस्तों, इसका आप लोग आंसर हमें कमेंट बॉक्स में जाकर देंगे। झारखंड के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ? ये क्वेश्चन बहुत इजी है, लेकिन बार बार ये क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, इसे इसलिए इसे ध्यान में रखेंगे। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर। In the shadows of the state नामक पुस्तक के लेखक कौन है, जो झारखंड से संबंधित मूल निवासी, राजनीति, पर्यावरण, पर्यावरणवाद और विकास पर आधारित है? आंसर होगा option number D, Alpa Shah. सात जनजाति जिलों के औद्योगिक विकास हेतु प्रयासरत झारखंड में स्वायत्त निकाय का क्या नाम है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, रांची औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण। झारखंड में त्रिकुट चोटी कहाँ स्थित है? आंसर होगा देवघर। देवघर में ही त्रिकुट पहाड़ी है दोस्तों। झारखंड में दशम जलप्रपात की उत्पत्ति किस नदी से होती है? इसका आंसर होगा option number C, Kanchi. Jamshedpur के बाएं हाथ के मध्य क्रम के बल्लेबाज का नाम क्या है, जो मलेशिया में 2008 में हुए अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप के विजेता भारतीय टीम के प्रमुख बल्लेबाज थे? आंसर होगा option number A, Saurabh Tiwary. Jharkhand धातु कार्य करने वाले श्रमिकों के लिए प्रसिद्ध है, जो शानदार डिजाइनों के सुंदर चौड़े कंगन बनाते हैं, जिन्हें डैश कहा जाता है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, चूर। प्रश्न है, यह झारखंड का एक जिला है जहां 50 एकड़ भूमि पर एक बड़ा तालाब हुआ करता था और किंवदंती के अनुसार कोई भी व्यक्ति तैरकर अथवा हाथी पर या नाव पर तालाब को एक छोर से दूसरे छोर तक पार नहीं कर पाया है। यदि किसी ने ऐसा दुस्साहस किया भी तो उसके पांव घेरे में फंस जाते थे और वह अपने आप को जल समाधि में पाता था। उस जिले का नाम बताएं जहां यह तालाब स्थित है।
ऑप्शन है गोड्डा, गिरिडीह, गढ़वा, गुमला। आंसर होगा दोस्तों गोड्डा। प्रश्न है, देश की जनसंख्या का लगभग डैश हिस्सा झारखंड की जनसंख्या आच्छादित करता है। जनगणना ये है 2011 के अनुसार। ऑप्शन है एक दशमलव सात पाँच प्रतिशत, दो दशमलव छः दो प्रतिशत, चार दशमलव तीन नौ प्रतिशत, एक दशमलव तीन तीन प्रतिशत। उत्तर है दो दशमलव छः दो प्रतिशत। देवघर में बैद्यनाथ मंदिर भारत के डैश में से एक शिव ज्योतिर्लिंग है और साथ ही वह डैश शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ है। ऑप्शन है ए बारह पैंतालीस, बी है बारह इकसठ, सी है बारह इक्यावन, डी है इनमें से कोई नहीं। आंसर होगा बारह इक्यावन। स्क्रॉल चित्रकला का श्रेय झारखंड की निम्न जनजाति को दिया जाता है। आंसर होगा option number A Santhal. Bauxite के आरक्षित भंडार की दृष्टि से झारखंड राज्य का भारतवर्ष में डैश स्थान है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सातवां स्थान। निम्न में से कौन झारखंड का धनुर्धर नहीं है? आंसर है option number D Aruna Mishra. यह त्यौहार मुख्यतः पशुओं के लिए होता है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वंदना। प्राचीन काल में इसे राजा कटंग देव द्वारा शासित कैशलपुर परगना के नाम से जाना जाता था। आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सिमडेगा। टोकरी बनाने वालों का छोटा समुदाय जो अपने घरों की दीवारों पर प्रकृति पार्थिव रंगों में मुख्यतः पुष्पीय और जंगल आधारित मूल भावों का प्रयोग करते हैं, समुदाय का नाम बताएं। वो समुदाय का नाम है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी तुरी। झारखंड राज्य का सिंचित क्षेत्र है, सर्वोत्तम उत्तर का चयन करें। जो सबसे ज़्यादा नज़दीक है वैसे उत्तर को यहाँ मांगा जा रहा है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए तीन दशमलव जीरो जीरो सात लाख हेक्टेयर। जोहार का विस्तारित रूप है। आंसर होगा option number A Jharkhand opportunities for harnessing rural growth.
झारखंड सरकार द्वारा भारत सरकार को निम्न में से कौन से नगर को स्मार्ट नगर के रूप में विकसित किए जाने का प्रस्ताव नहीं किया गया है? यानी एक है इसमें जो प्रस्तावित नहीं है, बाकी तीन प्रस्तावित है। आंसर इसका होगा जामताड़ा। ये स्मार्ट नगर में नहीं है प्रस्तावित, रांची, जमशेदपुर और देवघर ये प्रस्तावित हैं। नीति आयोग की दिसंबर 2018 से जनवरी 2019 की अवधि के लिए महत्वाकांक्षी जिलों की सूची में झारखंड को कितने जिले शिखर पर हैं? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी तीन। झारखंड में परिवर्तित प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आयुष्मान भारत का टोल फ्री नंबर है। ऑप्शन नंबर सी चौदह ट्रिपल पाँच। प्रश्न है, झारखंड में जनसंख्या घनत्व है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चार सौ चौदह व्यक्ति प्रति किलोमीटर। दोस्तों, आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। हम लोग फिर मिलेंगे अगले सेशन में कुछ नए कंटेंट को लेकर जो प्रीवियस पेपर से संबंधित होंगे। हमारे चैनल पे जो भी नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारा सेशन अच्छा लगा हो तो हमें एक लाइक ज़रूर दें और दोस्तों को भी शेयर करें। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।